नमस्कार, भविश्यवानी में आपका स्वागत है, रोज की तरह एक बार फिर मैं हाजिर हूँ आपका भविश्य, आपके राश्य का भविश्य बताने के लिए आज शामण मास के शुक्ल पक्ष की उदेयातिती सब्तमी और सोंगवार का दिन है सब्तमी तिति आसुबा साथ बचकर दस मिनिट पर ही समापत हो चुकी है और अभी अश्टमी तिति चल रही है, जो कि कल सूर्योदय से पहले चार बचकर अठाओन मिनिट तक रही है आज शामण मास का चौथा स्वंबार है, आज के दिन शिवजी की विशेशूप से पूजा चनक की जाएगी साथ याज दुर्गाष्टमी परत भी है आप लोगों को पता ही होगा कि परतेक बहीने की शुक्रपक्ष की अश्टमी को दुर्गाष्टमी ब्रत किया जाता है आपको याद होगा आज साथ ही होग और चित्रा नक्षत्र भी है, आगे हम इसी पर विस्तित चर्चा करेंगे तो आज हम साथ से पहले बात करेंगे मुकदमा दायर करने या अपनी बात रखने के योग की यानि की याई जैर योग की तो बता दू कि आज ये योग नहीं बन रहा है, आज ये योग तो अगरत की रात 9 बच कर 29 मिनिट से अगली सुभा सूर योदे तक रहेगा और इसके बाद बात करते हैं सरवार सिद्य योग यानि की सारे काम बनाने वाले योग की आज ये योग नहीं बन रहा है अगर ये योग 29 जुलाई की सुभा 8 बच कर 33 मिनिट से 30 तारीक की सुभा 7 बच कर 41 मिनिट तक रहेगा इस क्रम में आई ये चर्चा करते हैं आज के शुम महुत यानि की फेवरेवल टाइब की अगर आप किसी को परपोस करना चाहते हैं तो उसके लिए आज अच्छा महुत शाम शे बच कर 2 मिनिट से रात 8 बच कर 14 मिनिट तक रहेगा आज नया बिजने शुरू करने के लिए को अच्छा महुत नहीं है अगर आपको एक कांस्ट्रक्शन शुरू करना चाहते हैं तो उसके लिए आज को अच्छा महुत नहीं है तालिस मिनिट तक और रात ग्यारा बच कर 6 मिनिट से भोर चार बच कर 52 मिनिट तक रहेगा और अब बात आती है अशुब समय की आखाश में कभी कभी ग्रहों की मिली जुली इलेक्ट्रो माइटिव फील्ड कुछ शाओं के लिए नेगेटिव हो जाती है इस अशुब करांति साम में से एक लेगेटिव स्पार्क पैदा होता है इसे चारों तरफ लेगेटिवटी फैल जाती है इस समय में कोई विशुब कारे करने से सफलता नहीं मिलती आज कोई अशुब समय नहीं है अब ये अशुब समय 29 जुलाई की शाम 6 बच कर 9 मिनिट पर रहेगा वैसे तो इसे सभी राशियां प्रभावित होंगी लेकिन मेश, बिथुन, ब्रिश्चिक और धनू राशियां विशे शुब से प्रभावित होंगी ध्यान रहे इस समय के बारा मिनिट पहले और बारा मिनिट बाद तक कोई शुब करें नहीं करना चाहिए इसके साथ ही एक बात वाद और बतादून की काम शरू करते वर राहुकाल का ध्यान रखना बहід चलूरी है राहुकाल के दौरण कोई काम शुरू नहीं करना चाहिए अगर कोई काम पहले شुरू कर लिया है पहले से चल रहा, उसे जारी रफ्टी आज दिली में राहुकाल होगा सुबह 7 बच कर 22 मिनित से नौ बच कर 4 मिनिट तक मंपई साथ बच कर एक 4 मिनिट से 9 बच कर 13 मिनिट तक चंडी गड़ सुबह 7 बच कर 20 मिनिट से 9 बच कर 3 मिनिट तक लखनव सुबह 7 बच कर 10 मिनिट से 8 बच कर 14 मिनिट तक भोपाल सुबह 7 बच कर 28 मिनिट से 9 बच कर 7 मिनिट तक कोलकाता सुबह 6 बच कर 45 मिनिट से 8.25 मिनिट तक अहमदाबाद सुबा 7.47 मिनिट से सुबा 9.27 मिनिट तक और चेन नई में रहुकाल होगा सुबा 7.29 मिनिट से 9.40 मिनिट तक ये था कुछ शहरों का रहुकाल और अब आज की यात्रा की शुब दिशा क्या है तो आज वो दिशा है दक्षिर पर्चिम और पर्चिम और आईए अब शुरू करते हैं सिलसिला राशी फलका सबसे पहले बात रोची तरे आज भी मेश राशी वालों आज आप परिवार वालों के साथ सुखा समय बिताएंगे सामाजी की स्तर पर आपका रुदबा बढ़ेगा कारेक्षेत्र को बढ़ाने के लिए किसी मित्र से आर्टिक मदद मिलने की संभावना है आफिस में आपके कारियों की प्रिशंसा होगी धनलाग के योग बन रहे हैं आज आपके कारिक्षमता भविश्य में आपको फायदा दिलाएगी आप से हत्मन बने रहेंगे आपके सभी योजनाएं सफल होगी आज के लिए आपका लखी कलर है यलो और लखी नमबर है चार ब्रेश राशी वालों आज आप सामाजी कारियों में बढ़ चड़तर हिस्सा लेंगे मेहनत के परनाम जल्दी आपको मिलेंगे इस राशी की महिलाओं को आज के लिए आज के दिन कोई खास कोई खुश्खबरी मिलने वाली है करियर के लिए आज का दिन मील का पक्तर साबित होगा सफलता आज आज आखके कदम चुमेगी आफिस में सब के साथ आपके रिष्टे बेहतर बने रहेंगे आपके मन की इच्छा पूरी होगी घर में सुक शान्ति बनी रहेगी आज के लिए आपका लखी कलर है रेड और लखी नमबर है तीन मित्वन राशेवालों आज आप अपने डेली रोटीन में बदलाव करने की सोच सकते हैं आप अपने साथियों को खुश रखने की कोशिश करेंगे BCA स्टूडेंट्स को करियर में सफ़ता मिलेगी आप अपने लक्ष की और आगे बढ़ेंगे आज आपकी कोश जरुवी प्लैनिंग आप करेंगे आज आपका दांपत जीवन बहुत सुखद रहेगा नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बढ़िया रहने वाला है आपको सभी कामों में कामयापी मिलेगी आज के लिए आपका लकी कलर है ग्रीन और लकी नंबर है तो करकर आशेवालों आज किसी काम में आपको जल्दबाजी करने से बचना चाहिए परिवार के साथी घर पर पूजा पार्ट में लगे रहेंगे व्यापार में आपको उम्मीद से कुछ कम ली लाप मिल पाएगा आपके लिए कोई फैसला करना आज कटिन सावित होगा आज किसी दूसरे विक्ति पर अपने काम को थोपने से आपको बचना चाहिए अपना काम खुज से पूरा करने की कोशिश करें इससे आपको अपने काम का क्रेट बिलेगा आज के लिए आपका लखी कलर है पिंक और लखी नंबर है सेवन सिंग अराशिवालों आज आपका मूड खुश मिजास बना रहेगा आफिस के मामलों को लेकर आपको दोड़ा सा तर्क रहने की जरूरत है अगर आप नौकरी पेशावाले है तो आपके रुके हुए काम में सहयोगी से मदद मिलने की उम्मीद है साइस स्टूडेंट्स के लिए दिन ठीक ठाक रहने वाला है आपको अपनी मेहनद चारी रखनी चाहिए परिवार के जिम्मेदारियां बढ़ सकती है आज किसी काम में दोस्तों का सहयोग बिलेगा आज के लिए आपका लखी करार है बलैक और लखी नमबर है आठ कन्या राशिवालों आज आप काम के बदे बेहद एक्टिव रहेंगे आप खुद को ताजगी से भरा हुआ मैसूस करेंगे जरुत बंद की मदद के लिए हर संबाव कोशिश करेंगे आपको इससे फाइदा भी जरू होगा आज आपका पॉजिटिव विवहाल लोगों को प्रभावित कर देगा किसी जरूरी काम कास से भागदौर करनी पर सकती है लेकिन काम में सफलता भी जरू मिलेगी मीडिया से जुड़े लोगों के लिए आज का दिरलाफदायक रहने वाला है आज के लिए आपका लकी कलर है औरेंच और लकी नमबर है पांच तुला राशिवालों आज आप आउनलाइन सर्चिंग में विजी रहेंगे अपने लिए कोई इलेक्ट्रोनिक गैजट खरी देंगे आपको डिसकाउंट भी मिलेगा आज शाम को बच्चों के साथ कहीं आज पर घूमने के लिए चाहेंगे कामकाच में आपको सफलता मिलेगी लेकिन गर के मामले में आप कुछ परेशान परेशान से रहेंगे आप किसी पुरानी बात को लेकर बार बार सोचेंगे स्वास्त में भी उताज चड़ाओ हो सकता है भाई बेहनों से काम में सपोर्ट मिलेगा उनके साथ आपका विवहार अच्छा बना रहेगा आज के लिए आपका लखी कलर है वाइट और लखी नंबर है एक वरेश्टी कराशी वालों आज खुद को एनरजिटिक फील करेंगे बी टेक स्टूडेंस के लिए दिश शांदार रहने वाला है आज आपका दामपच्च जीवन पहतर रहेगा मन खुश्यों से भरा रहेगा आपके आसपास बच्चों की चैल पहल रहेगी आपको एक साथ कई काम समालने पड़ सकते हैं लेकिन परिवार के साथ मिलकर आप सब कुछ अच्छे से मानेश कर लेंगे आज आपकी धन समपदा में बढ़ोतरी होगी वर्दी होगी आज के लिए आपका लखी कलर है परपल और लखी नमबर है चार धनो राशेवालों आज किसी विक्ति को आप से उमीद से ज़्यादा पेक्षाए होगी घर के किसी काम को पूरा करने में बड़े बुजर्ग किराय कारगर साबित होगी लवेट्स के लिए दिन फेवरिबल रहने वाला है रिष्टों में मिठास बढ़ेगी आज किसी काम में थोड़ी मेहनत से ही बड़े धल आपका असर प्राप्त होगा आज आप दोस्तों के साथ कुछ समय बिताएंगे आज आप जिस काम की शुरुआत करेंगे उसको समय रहते पूरा कर लेंगे आज आफिस में जूनियर साथ से कुछ सीखने के कोशिश करेंगे वे द्यार्थियों को मेहनत के अनरूप ही परणाम मिलेगा आज के लिए आपका लकी कलर है पीच और लकी नमबर है सेवन मकर राशिवालों आज किसी काम को करते समय अपने मन को शांत रखें इससे काम आसानी से पूरा होगा आज पैसों से जोड़े बड़े फैसले आपको सो समझ कर लेने चाहिए आपको किस्मत के भरों से बिलकुल नहीं रहना चाहिए नौकरी पेशा लोगों को अपनी बंचाही जगे पर ट्रांसफर के लिए अभी थोड़ी और मेहनत करनी पर सकती है मेकेनिकल इंजीनिर्स के लिए दिन सामाने रहने वाला है आज के लिए आपका लखी कलर है वाइलेट और लखी नंबर है तीन कुम भराशिवालों आज आपका सोचा हुआ काम अचानक पूरा होगा अगर आप किसी से अपने दिल की बात कहना चाहते हैं तो दिन फेवरिवल रहने वाला है आपकी सफलता सुनिश्चित है आपको काम के नए आउसर जल्द ही मिलेंगे अपने कारेक छेतर को बढ़ाने के लिए आपको किसी मितर से आर्थिक मंदद मिल सकती है राजनीद से जुड़े लोगों को आज कोई बड़ी सफलता मिलेगी आज के लिए आपका लखी कलर है स्काई बलू लखी नमबर है सिक्स मीन अराश वालो आज आपका दिन खुश्यों से भरा रहेगा आपका कोई खास काम आसानी से पूरा होगा बिजनसमैन के लिए दिन फायदे मन रहने वाला है रोजगार के मामले में आपके सी जानकार वेक्ति से सलाह लेंगे आज दूसरों की मदद के जलिए आपको भी काम के कुछ नए मौके मिलेंगे जीवन साथी के करियर में अचानक बडलाव आने की संभावना है ये बडलाव उनके लिए लागदाई होंगे आज के लिए आपका लखी करार है मैजेंटा और लखी नमबर है चार और अब बात उनकी जिनका जनम दिन है जिनका जनम दिन है वो आज किसी बच्चे को पानी किलाएं और जिनकी आज मरी जनवर सरी है वो आज गाए को गुण किलाएं तो साल भर सुख और सुभागे बढ़ता ही रहेगा और आएए अब चलते हैं अंकों की रहस्माई दुनिया में मुलांक एत वानों समझधारी और सुजबूस से काम करेंगे जो तो आपको मन्चाही सफलता मिली मुलांक दो चात्परों का मन्चाता तर पढ़ाई में रहेगा एक्जाम से रिलेटेड कोई शुभ समाचार में लेगा और जिनका मुलांक है तीन आज आपका आर्थित पक्ष उत्तम रहेगा साथी आपके जरुते भी पूरी होंगी और मुलांक चारवानों पत्नी से जीवन साथी से अगर आप इस तरी हैं तो पती से पारिवारिक मसलों पर सहमती बनेगी जो भी बात कहेंगे वो उन्हें मानने होगी मुलांक पांच आज पास का वातावरान अच्छा रहेगा सेहत के पती आपको काफी फाइदा होगा सेहत अच्छी रहेगी मुलांक 6 मॉनिंग वॉक करना आपकी सेहत के लिए थोड़ा जरूरी हो गया समल समल कर बाहर निकलिएगा इससे आपकी सेहतनी सुधार रहेगा मुलांक साथ अच्छे स्वास्टे के लिए बाहर का घाना खाने से बचें जिससे आपका स्वास्टे बेहतर सकते है मुलांक आठ घर पर खुशी का माहुल बना रहेगा साथ ये एक दूसे से तालमिल बना कर चलेंगे मुलांक नौ आज का दिन शानदर रहेगा आपको आगे बढ़ने की कोई नई किरन नजर आएगी और अब चर्चा वास्तु शास्त्र की वास्तु शास्त्र में आज हम बात करेंगे भावन बनाते समय उसके शुब अशुब विचारों के वास्तु शास्त के रिसार किसी भावन को बनाते समय उसके शुब अशुब परणामों की तरफ विचार जरूर करना चाहिए और सुल योजित योजना भी बनानी चाहिए भावन के लिए बोखन खरीदते समय या बनाते समय कई बार कुछ महत्रकून चीजों पर गौर करना चूट जाता है इसलिए पहले से ही उसकी एक सही तरीके से योजना बना लेनी चाहिए ताकि अधिक से देख विचारों पर काम किया जा सके दिशाओं के अनसार भावन बनाने के लिए आठ इस्थितियां बनती है पहली इस्थिति में पूर मुखी भावन आता है जिसमें भावन का द्वार पूरु दिशा में होता है दूसरी इस्थिति में पस्चिम मुखी भावन आता है पस्चिम दिशा की ओर मुखे द्वार होता है अगले इस्तिती उत्तर मुक्य भावन जिसमें भावन का द्वार उत्तर की ओर होता है और दक्षल मुक्य भावन जिसमें दक्षल दिशा की तरफ भावन का द्वार होता है अब इशान मुखी नौर्थ एस, नौर्थ लीश के बीच में, जिसमें भावन का मुख्यद्वार उत्तर पुरु दिशा की ओर होता है। अब कल चर्चा करेंगे, पुर वोखी भावन की विबिन इस्तितियों में भावन निर्मान कराते समय शुभा शुभा परिणामों के बारेंरेंगे। अअब आज के दिन की सबसे विशेश बात ती च्रावन शुक्रबक्ष की वदेय अती थी सप्तमी और सोंवार का दिल 강े का सप्तमी की सब्सकूल अब ही और्बी चर्फ हो चुकी है और अभी अश्टामी तीच चल रही है आश्टमी का सूज starring से पहले चार बच कर एक्ठावर मेर्ट तक रहेगी आज श्रावनमास कर चौता सोमवार है आज के दिन भागवान भोले नाज की विशेश रूप से पूजा अर्चना की जएगी हमने श्रावन के पत्तेग सोमवार पर आपको भागवान शिव की पूजा से जूली बहुत सी जवरी बाते बताई हैं हमने पार्थि पूजन के बारे में भी चर्चा की थी साथी हमने विशेश मंत्रों के जाप के बारे में भी बताया है उन विशेश मंत्रों का जाप आप वैसे तो पूरी श्रावनमास के दौरान कर सकते हैं लेकिन श्रावनमास के सोमवार के दिन कुन विशेश मंतुरों का जाप करना अधिक फंदाई होता है। साथी आज दुरगा अस्ट्यमी वरत भी है, आप जानते हैं कि हर महीने के शुक्रपक्षं की अस्ट्रीमी तीदी को दुर्गा आश्टमी का वरत किया जाता है इस दिन मादुर्गा की उपासना की जाती है तो ये थी चर्चा आज शामनमास के चौते सूंबार और शे दुर्गा आश्टमी वरत की और अब बात करते हैं आज ये दिन पढ़ने वाले योग और नक्षत्रगी आज रात आठ बच कर उन्चास मेने तक साध्य योग रहेगा इस योग में कोई भी कार्ये सीखने ये करने से पूर रूप से सफलता मिलती है साथी आज दो पहर पहले ग्यारा बच कर चार मेने तक चित्रा नक्षत रहेगा वन अस्पतियों में इसका संबंध बेल के पिल से है और अब बात करेंगे शामर सुमवार और दुर्गा अश्टमी के दिन किये जाने वाले विभिन उपायों अगर आप एक डॉक्टर है या सर्जन है तो अपने काम की बेहतरी सुरिश्चित करने के लिए आज शामर सुमवार के दिन आपको सूत का एक धागा लेकर बेल के पिल पर साथ बाल लपिटना चाहिए और उसके बाद हाँ जोड़ कर प्रणा करना चाहिए आज की दिन ऐसा करने से आपकी काम की बेहतरी सुरिश्चित होगी आप सुरक्शित रहेंगे आप अगर जो भी हेल्फ वर्कर से हैं सब इसको कर सकते हैं सब को फाइदा होगा अगर बेल का पेड़ न मिले बेल के फल को ही लपिट देजिए और वो भी न मिले तो मन से कीजिए भाव से कीजिए लेकिन जितने सुज़त करमी अभी कोरोना से लड़ रहें उनके लिए बड़ा महत्वपूर उपाय है अगर आपको अपने हर काम में बाधा ही बाधा नदर आ रही है और उससे बाहर निकलने के राह नहीं मिल रही है तो आज शावंट को पार कि दूए आज के दिन ऐसा करने से आपको जल्दी बाधाउं से बाहर निकलने की कोई राह मिलेगी और आपके काम बनने लगेगी अगर पिता के साथ आपके वाईचारिक मद्वेद बने रहते हैं अगर जनरेशन कैप और अक्सक छुटी शुटी बातों पर उनके साथ विवाद की इस्तिजी बन जाती है तो आज के दिन पक्षियों को बाजरा खिलेगी साथी पक्षियों के लिए एक मिट्टी के बतर में पानी बर कर भी रखी आज के दिने साथ करने से पिता के साथ आपके वहिचारिक मद्वेद समापत होंगे और बेहतर संबंद बनेंगे देखो एक बात आपको बतानू जैसे आप शहरों में देखते हों को लोग होल सेल में बाजरा हीनों डाल देते जवों कबूतर वहां जाते हैं नो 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 याद रखिए कबूतरों को दाना देने से आपको कुछ फाइदा नहीं मिलेगा उल्टे नुकसान होगा आपको दाना चिडियों को देना यहां जब परिंदे कहिए ना परिंदे वे सबसे पहले कबूतरी मिलते आप चुणियां ढोड़िए उनका संदक्शन कीज़िए चलिए आगए चलते हैं अपने घर के सदक्शियों के खोशाली के लिए उनकी तरक्टी के लिए आज शामन सुंबार के जिन इसनान आदी के पहन कर श्यू मंदिर जाएं अगर दोबारा सनान नहीं कर सकते तो क्यवल हाथ पर दोकर साफ सुत्रे कपड़े पहन कर मंदिर में जाएए वहां जाकर ठीक सुबा की तरह धूब दीप आदी से भगवाश रंकर की पूजा करें अगर दोनों समय पूजा करना आपके लिए अगर आप उसे जल्द ही से जल्द छुट करा पाना चाहते हैं तो आज के दिन शाम के समय घर की किसी एकाम जगे पर आसन बिछा कर बैठ जाएं और महमत तुन्जे मंतर का एक सो आठ बार जब करें मंतर है ओम त्रेम वकम यजामाहि सुगंधिम पुष्टी वर्धनम उर अगर आपको हर समय किसी ने किसी चीज का भय बना रहता है तो उसके लिए आज 500 वार के दिन शाम के समय शिव जी की पतिमा के आगे दीपक जलाकर आसन बिछाकर पश्चिमा भी मोखो कर पश्चिम दिशा के और मूख करें और संभव तो रुद्राक्षा चंदन की माला से अगर आपके पास रुद्राक्षा चंदन की माला उपलब्द नहीं है तो कर माला पर हाथ में गिन ले एक सो आच बार मंतर का जाप कर लीजिए आज के दिन ऐसा करने से आपको कभी किसी चीज का भय नहीं सताएगा और स्वैम के अंदर एक बहुत अच्छी एनर्जी आप अगर आपकी सेहत में लगातार फ्लक्ट्वेशन्स होते रहते हैं जिसके चलते हैं आप अपने काम को समय पर नहीं निप्टा पाते हैं तो आज तुर्गा अश्च्छी में के दिन आपको सुबह इसनान आदिके बाद मादुर्गा की विद्पूरत पूजा करनी चाहिए और कपूर से उनकी आर्थी करनी चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपको अपनी सहत में लगातार हो रहे उतार चलाओ से चुटकरा मिलेगा और आप अपने कामों को समय पर पूरा कर पाएंगे अगर आप अपने बच्चों के करियर को बहतर गती देना चाहते हैं आप चा आज के दिन आपको इस मंतर का 11 बार जब करना चाहिए और जब के बाद देवी मा के आगे घी का दीपक जलाना चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपके बच्चों के करियर को बहतर गती मिलेगी और उनकी तरक्की सुनेश्चित होगी अगर आपको किसी चीज का भय बना र आज के दिन आपको इस मंतर का दो बार चप करना चाहिए और जब के बाद मंदिर की घंटी बजानी चाहिए घंटा सर्वबाद दिमय माना जाता है बहुत अनन्ड होता है आज के दिन ऐसा करने से आप जल्द ही अपने भय पर का मूँ पालेंगे अगर आप कोई नई से उसमें कोई परिशानिया नजर आ रहे है तो आज शावन के आखरी सोंबार के दिन आपको शिव जी के इस मंतर का चाप करना चाहिए मंतर इस तरह है नमामी शमीशान निर्वान रूपम वे भूंबया पकंबर्म वे दस्व रूपम इन मंत्रों इस इन पंतियों के आज के दिन ऐसा करने से आप नई चीजों को सीखने में सफल होंगे और आपकी आर्थिक परिशानी भी दूर होगी अगर आप किसी से प्यार करते हैं अगर आप किसी से प्यार करते हैं उसी से शादी करना चाहते हैं तो शावन सोंबार के दिन आपको शिव जी की इस मंतर इस तूटी के साथ ही आपको शिवलिंग पर दही से अबिशिछ करना चाहे है दही दही शुक्र को रिलेट करता है। और शुक्र अशुरे को रिलेट करता है। आज के दिन ऐसा करने से आपका प्यार जल्द ही आपका जीम साथी बन जाएगा। अगर आप अपने जिन्दगी को खुशाल बनाना चाहते हैं अगला उपाई चाहते हैं तो आज के दिन सावन के सुंबार के दिन आपको भगवान शंकर के अगोर मंतर का जाप करना चाहिए अगोर मंतर है अगोरे भेयो अथगोरे भेयो गोर गोरतरे भीह सर्वे भोशर्वे भीए नमस्ते अस्टॹ्द रूप भेयो इस अगोर मंतर के साथ ही आज के दिन आपको शेवलिंग पर जल्बे पुश्पडाल कर चढ़ाने चाहिए आज के दिन ऐसा करने से आपकी जिन्दई खुशाल तो ये सारी चर्चा थी आज 500 वार और दुर्गा अश्टिमी के दिन की जाने वाले विशेश उपायों के बारे में आज के दिन आपको क्या उपाय करने चाहिए आज हमने इसकी चर्चा किये यहां एक बार फिर याद दिला दू कि आज की ग्रहनप शत्री स्थित के अनुसा के साथ ही आज संपूर्ण भारत वर्ष में महान ग्रंथ रामचर इत्मानस के रचैता गोस्वामी तुलसीदाश जी की जहनती भी मनाई जाएगा राम चरित्मानस की रचना तुलसीदाजी ने आवधी भाषा में की है और ये भाषा उत्तर भारत के जन सामाने की जन साधरन की भाषा है इसलिए गोस्वामी जी को जन मन का कभी माना जाता है तुलसी दाजी की जेहनती के अफसर पर देश भर में रामचे जित्मानस के पाठ का आयोजन होता है तता शद्धालू, शी सीता राम और हनमान जी के मंज़ित जाते हैं तता तुलसी दाजी को स्पनाल करते हैं देखे आचारे रामचेद शुक्र ने लिखा है हिंदी साहित के इतिहास में कि ज्यान की कोरी वचनावली और लोग की तोती साधनावली के प्रचार और प्रसार से साधारन जंता में आवेवस्था पहली तबी श्री कृष्ण का वर्णन करने के लिए आठ मीना एक साथ जंत एक उनमें सक्षे उंची विला सूर्दाष है कि बिहारी ने भी बहुत वर्णन किया उसी संफें लेकिनु जन मानच के जिस आधर्ष किया उशिख तर पना संथ तुलसी दास नहीं किया उन्होंने एक आधर्श पिटा एक आधर्श पुत्र और सब़कर एक आधर्श पत् और उसे भी बढ़कर क्या देखे एक आदर्श चोटा भाई और उस चोटे भाई की पत्नी चोटा भाई तो सेवक के रूप में साथ जा रहा है और उसने अपनी पत्नी से का तुम घर में ही रहो उसके लिए क्या मैथिशनगुप्ति जी क्या लिखते हैं जब वन से लोटके तो गाई प्रभु ने वधू उर्मिला की गुन गीता कि तूने तो सहधर्म चारणी के भी उपर धर्म स्थापन किया भागिशाली नी इस भूपर जब प्रभु शी राम बनवा से लोटके देखे आदर्श पुत्र जो पिता की बात को रखते हुए सब के कहने के बावज जाएं पर वचन ना जाएं आदर्श भाई बड़े भाई का साथ ने छोड़ा चौदा साल तर और आदर्श पत्नी पति का साथ ने भाया जंगल जंगल काटों के साथ काटों के बीच और छोटे भाई की आदर्श पत्नी जिसने घर पर रहकर सब कुछ ने भाते हुए तो उर्मिला का चरिता, बहराल हम लोग चर्चा कर रहे थे राम चरित मानस की गोसवमे तुलसिदाजी की, आज इतनी सेकोव वर्ष के बाद भी राम चरित मानस पूर्ट अपरा संगिक है, मैं संथ तुलसिदाज को उनकी चरन वंदरा करता हूं, उनके आगे अपना मस्तन चुकरता हूं, और ब मैं आपको बताऊंगा कि क्या कहता है आपके नाम का पहला अख़र आपके आज के भरुश के बारे में, और ए-बी-सी डी ही क्यो नाम का पहला चरिक हो, क्योंकि आज के जमाने में दोस्त और दुश्मन सबकी गत्रिज्यों पर आपकी नजर होना जर जाएगा तो जिनके नाम का पहला आक्षा है A. काम के लिए आपको संघर्ष करना पड़ेगा आसानी से कोच चीज हासिल नहीं होगी B. दिन चर्या के हिसाब से नियम बनाने की जरूरत है आगे बढ़ने में नियम सहायक होंगे C. कारेक्षेतर में बाधाएंगे आपको सतन रहकर काम करने की जरूरत है D. छोटे बच्चों के साथ समय बेतीत करेंगे जिससे बच्चे आपसे बहुत खुश होंगे E. विद्यास्यों को आज ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी परिश्रम का फल अवश्य बिलेगा F. किसी नई परियोजना का कॉंटेक्ट बिल सकता है इसमें आपको सफलता प्राप्त होगी G. क्रोध और भावुकता में लिए गए निर्ने कष्टकारी हो सकते हैं कोई भी निर्ने ने शांते पूरत लिए H. आपके मन में आज नए नए विचार आएंगे जिससे आपकी क्रियेटिविटी बढ़ेगी I. अकेले पन की भावना से बाहर आएए परिवार के साथ कुछ पल बिताएए आपके लिए अच्छा रहेगा K. कामों को पूरा करने के लिए संगर्श करना पड़ेगा L. पुरानी बहचान का फाइदा आपको मिलेगा M. पहले से चलिया अरवी समस्याओं का हल लिख लेगा N. भागिया आपका पूरा साथ देगा जिससे आपके अधूरे काम पूरे होंगे O. पारिवारी कल है आज समाथ होगी हर किसी के साथ मिलजूर कर रहेंगे T. परोस्यों से किसी बात पर विवाद हो सकता है विवादों से दूर रहने में ही भलाई है Q. किसी नए काम की शुरुआत करना आपके लिए फाइदे बंद रहेगा घल आपके नए आसार करेंगे R. दूसरों की भावनाओं की गदर करेंगे तो खुद का सम्मान भी बढ़ेगा S. मीडिया से जोड़े लोगों का दिन आज अच्छा गुजरेगा कोई लीड स्टोरी आज आज आपको मिलेगी T. अपनी आँखों का आज खात ध्यान रखे आपके आँखों में कोई इंफेक्शन हो सकता है U. करियर में आज कुछ बदलाव होने वाला है जिससे मान सम्मान में बढ़ोतरी होगी V. आजी की जोजना बना कर चलेंगे तो सारे काम समय के साथ अच्छे से पूरे होंगे W. लोगों के वियोहार से आपको थोड़ी परिशानी होगी किसी की बात का पुरा न मनो X. किसी काम में भाई की मदद बिलेगी जिससे वो काम आपका जल्दी पूरा होगा Y. अनावश्यक कारियों का बोज़ आपके उपर आ सकता है इमानदारी से अपना काम पूरा करें Z. दो लोग काफी वक्त से आर्थिक तंगी से गुजड रहे थे उनकी आज आर्थिक इस्थिती बहतर बनीगी और अब बात आज के तीस की आज सावन का चौथा सोंबार है तो हम आपको कराने जा रहे हैं त्रैमबकेश्व जोतिरलिंग के तर्शन ये जोतिरलिंग गोदावरी नदी के करीब महाराष्ट राज्यके नासिक जिले में इस्तित है नासिक शहर से करीब 25 किलो मिटर इस जोतिरलिंग के सबसे अधिक डिकट ब्रमागिरी नाम का परवत है इस परवत से गोदावरी नदी शुरू होती है भागवाल शिव का एक नाम त्रैमबकेश्व भी है कहा जाता है कि भागवाल शिव को गौतम रिशी और गोदावरी नदी के आगरह पर यहां जोतिर लिंग के रूप में रहना परा तो आप भी किजिए पवित्र त्रैमबकेश्वर जोतिर लिंग के दर्शन अब बात अवाइड अवड़ दी डे की यानि आज आज आपको क्या नहीं खाना है को शामण शुक्रपक्ष की सब्समाप्त हो चुकी है फिलाल अश्टमी तिति चल रही है अश्टमी तिति में नाजियल या नाजियल से बनी चीजों का इस्वाल निशिद है आज के दिन ना इस तरह तिति का समय जानकर आप अपने खाने का शेडूल बना सकते हैं बाकिया आप कुछ भी खाईए पीजिए मौश कीजिए और चलते चलते मैं आपको बता दू कल की शुब दिशा क्या है तो कल की शुब दिशा है पस्चिप और उत्तर पस्चिप और अब सावधन को आपको खुशियां ही खुशियां हासिल होती रहेंगी और अपना राशिफल जानने के लिए लोगाउन करें www.indiatv.in और मुझसे विक्तिगत संपर करने के लिए फोन करें 0124-4721-000 और 9971-000226 भविश्यमानी में फिलाल इतना ही नमस्कार